Hi everyone, welcome back. You are watching Gnostic. My name is Lokesh. तो आज हम करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे प्रीलिम्स के, प्रैक्टिस देखेंगे प्रीलिम्स के, मेंस, प्रीवियस ईयर और प्रैक्टिस फॉर मेंस, किसके, चैप्टर टू के। ठीक है, तो आगे चलते हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के जो आए हैं। ठीक है, ज़्यादा नहीं है, ये तीन ही है। पहला क्वेश्चन है the well known painting that is Banni Thani belongs to. ठीक है, तो इसका आंसर है किशनगढ़ स्कूल। आगे चलते हैं। The painting of Bodhisattva Padmapani, वो one of the most famous illustrated paintings हैं एट, आंसर है अजंता। ठीक है, पद्मपानी, वज्रपानी, तो ये सब है। ठीक है, आगे चलते हैं। इसमें पूछा consider the following historical places, और इसमें पूछा है ये जो तीन हैं which of the above place are also known for mural painting. इन तीन में से कौन सी मुराल पेंटिंग है? क्या अजंता है, लेपाक्षी टेम्पल है, सांची स्तूपा है, तो इनमें से कौन सी है? देखो मुराल पेंटिंग हमने टाइप्स पढ़े थे, ठीक है, उसमें कौन कौन सा था? अजंता है, ठीक है, तो अजंता था, Ajanta cave painting, Ellora cave painting, Bagh cave painting, और अरमा मलाई थी, सीताना वत्सल था, रावण छाया था, लेपाक्षी था। तो यहाँ अजंता भी है, लेपाक्षी भी है, और जोगी मारा था, सांची स्तूपा नहीं था। ठीक है, तो देखो केवल हेडिंग हेडिंग से आप इसमें क्वेश्चन पूछा गया है, तो अगर अंदर की डिटेल नहीं भी पढ़ोगे तब भी चलेगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? थ्री का बी। आगे चलते हैं। ठीक है, तो ये रेफरेंस के लिए आगे अब देखते हैं practice question for prelims examination. ठीक है, अब शाहडंगा पेंटिंग के बारे में पूछा है, which of the above comes under Shadanga of Indian paintings. जो हमने टॉपिक पढ़ा था ना प्रिंसिपल्स ऑफ पेंटिंग, स्टार्टिंग में ही था चैप्टर के, तो उसमें दे रखा है। ठीक है, तो इसका आंसर मैं बताता हूँ। इसमें पूछा क्या रूपा भेड़ा था, लवन्या था और दिगाला पिता का था। तो इसका आंसर है बी, वन एंड सेकंड। ठीक है, रूपा और लवन्या।
ठीक है, आगे चलते हैं। ये भी हेडिंग से आया है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं प्रैक्टिस का। Bhimbetka rock shelter declare UNESCO heritage site 2003, rock engraving Hindu god and goddesses, which of the following statement are correct और इज करेक्ट। ठीक है, तो इसका आंसर है पहली वाली करेक्ट है। रॉक शेल्टर ये 2003 में आई थी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट, तो ए। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन है अपना अबाउट अजंता केव पेंटिंग के बारे में पूछा है, क्या ये बेस्ड ऑन बुद्धिज़्म और जैनिज़्म पे थी? Ravan shaking mount Kailash famous painting, क्या ये था क्या? हम्म, तो ये देखो ये बुद्धिज़्म की तो थी, ठीक है, इसमें जतका स्टोरी ये सब था। जैनिज़्म के बारे में कोई मेंशन नहीं है, तो ये गलत है। और रावणा शेकिंग माउंट कैलाश ये भी गलत है, ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो गया? डी। आगे चलते हैं। Sittanavasal cave painting located in dash and are related to dash. तो जो सीतनावसल है वो लोकेटेड इन तमिलनाडु है और जैनिज़्म से रिलेटेड है, ठीक है। पूछा है कौन सी फेमस पेंटिंग है जो ऊपर दे रखी है, वो मुराल पेंटिंग है, ठीक है। तो हमने अभी क्या क्या देखा था? लिपाक्षी देखा था हमने, ठीक है, अजंता एलोरा बाघ, अरामलाई, तो अरामलाई ये रहा, ठीक है, सीतनावसल, ठीक है, बाघ ये रहा, लिपाक्षी, रावण छाया और जोगी मारा, तो ये सब थे। इसमें किशनगढ़ नहीं है, तो फोर नहीं है, तो फोर नहीं है तो ये नहीं होगा, बाकी ये तीनों है, तो आंसर इसका क्या है? सी। आगे चलते हैं। Greater painter as well as king Sansar Chand was related to, ये किन किस स्कूल से रिलेटेड है ये, ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? ये खानगरा स्कूल से रिलेटेड है, जो कि आप रिकॉल कर पा रहे होंगे, which is mid eighteen century, ठीक है। आगे चलें, तो ये खानगरा स्कूल से रिलेटेड है संसार चंद जी। अब चलते हैं अपना थंजावुर स्कूल, ठीक है, थंजावुर स्कूल के नाम पे कोई स्कूल नहीं है, तंजौर है, ठीक है, तंजौर स्कूल है, ए के ए, ए के ए मतलब ऑल्सो नोन एज थंजावुर, तो ये इनडायरेक्टली आपको मिलेगा अंदर हेडिंग में, ठीक है। तो थंजा, Thanjavur school of painting had the major contribution patronage for Marathas, ठीक है, तो ये सही है बिल्कुल, ठीक है, मराठा, और इसमें करेक्ट पूछा है, इनकरेक्ट होता तो ये गलत हो जाता, ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना पूछा गया है। और सेकंड स्टेटमेंट है, इसको जी आई स्टेटस मिला है government of India using gold coated in the paintings, तो ये भी सही है, ठीक है, तो इसका क्या हो गया, सी। आगे चलते हैं, एट का ही इज़ नोन, ये डिस्क्रिप्शन पूछिए, मतलब पेंटर कौन पेंटर है और प्लेस क्या है। तो he is known as a father of modern Indian art and very famous painting. क्या कौन कौन सी पेंटिंग बनाई उन्होंने? रावणा किडनैपिंग सीता और killing Jatayu was done by Rangrasiya, याद आ रहा है कुछ? तो this is Raja Ravi Varma from Kerala. आगे चलते हैं, नाइन्थ वाला अपना है, इसमें ये पूछा है कि कौन से ये तीन, इनमें से तीन जो हैं ये क्या रिलेटेड है बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट, तो क्वेश्चन मार्क है। तो अभेंद्रनाथ हैं क्या, रविंद्रनाथ हैं क्या? तो ये अभेंद्रनाथ तो हैं, रविंद्रनाथ भी हैं, सत्येंद्रनाथ हैं, सत्येंद्रनाथ नहीं है, तीन थे उनकी जगह थे नंदलाल बोस, ठीक है। तो सेकंड गलत है, सेकंड गलत होते ही कौन कौन से गलत हो गए, डी गलत हो गया, ठीक है, और तो बाकी में है नहीं, तो इसका आंसर क्या है, सी, वन एंड थर्ड है, राइट। आगे चलते हैं, अब इसमें पूछा which of the following is not correctly match, ठीक है, नॉट करेक्टली मैच, कौन सा गलत है? तो पटचित्रा उड़ीसा का है, हाँ उड़ीसा का है। पायतकर झारखंड का है, है झारखंड का। मंजूषा बिहार, यस। फड़ कहाँ पे है? कर्नाटका नहीं है, इट इज़ इन राजस्थान, ठीक है, फड़ इन राजस्थान, तो फड़ हो गया। अब आगे चलते हैं भड़, तो ये रेफरेंस के लिए आपके लिए, राइट। अब देखते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मेंस के लिए, ठीक है। अगेन मैं दोबारा बोलूँगा, अगर आपको इसके मॉडल आंसर चाहिए, ठीक है, मेंस के लिए नहीं मिल पा रहे हैं, जो भी है मिल पा रहे हैं तो ठीक है, तो कमेंट में अपनी ईमेल आईडी विद क्वेश्चन लिख देना, ठीक है, मैं ट्राई करूँगा आपको प्रोवाइड करने की। आगे चलते हैं, तो दिस इज़ प्रीवियस ईयर जो मेंस में आ रखे हैं 2012 में, ठीक है। The flute playing Krishna theme is very popular in Indian art, discuss करो, ठीक है। तो इंडियन आर्ट में तो सब लिख देना, इसमें राजस्थानी भी लिख देना, जितने भी स्कूल्स में दिखाया गया है, बन्नी थन्नी को राधा दिखा रख-, माना गया है, ठीक है। तो जितने जितने थोड़े थोड़े पॉइंट्स हैं ये सब लिख देना। आगे चलते हैं, While banging out their silent feature, distinguish between either Madhubani art और मंजूषा आर्ट और राजस्थानी स्कूल ऑफ पेंटिंग और पहाड़ी स्कूल ऑफ पेंटिंग। तो ये हमने डिस्क्राइब में देखे हैं, ब्रीफली देखे हुए हैं इनके पैरावाइज, ठीक है। तो सबको आप इसमें डिस्टिंग्विश भी कर देना, थोड़े थोड़े डिस्क्राइब भी कर देना। आगे चलो। ये बेसिकली ये इस वीडियो का मतलब ये है आपको एक एसेंस होना चाहिए कि क्वेश्चन पूछते कैसे हैं, ठीक है। तो प्रीलिम्स और मेंस आते कैसे हैं, तो क्वेश्चन देख लो। Write about the chief feature, chief मतलब main feature Bundi school of painting, ठीक है। तो मेन मेन फीचर लिख देना, उसके बाद उसको एलैबोरेट कर दो थोड़ा सा। आगे चलते हैं। Write about the chief feature, important Kishangarh style painting के बारे में, neo art movement of Rabindranath Tagore ji और कांगड़ा स्कूल ऑफ पेंटिंग के बारे में, ठीक है। तो ये थोड़ा थोड़ा डिस्क्राइब करने को बोला गया है। फिफ्थ है अपना write a note on origin and development of oriental school of art. तो आपको पता होना चाहिए ओरिएंटल स्कूल क्या होता है, ठीक है, थोड़ा बहुत उसका ओरिजिन और डेवलप कैसे हुआ, ये सब है। What are the basic difference between Mughal style of painting और राजपूत स्टाइल ऑफ पेंटिंग, ये हमने देखा हुआ है, ठीक है। अब देखते हैं practice question for mains examination. Briefly describe करना है सादंगा ऑफ इंडियन पेंटिंग, ठीक है। स्टार्टिंग में ही है कि इसमें प्रिंसिपल्स ऑफ पेंटिंग में, तो इसको आप देख लेना। और इसमें टेबल भी था, हमने टेबल भी देखा था, ठीक है, तो उसको भी लिख देना। आगे चलते हैं। Prehistoric painting of Palaeolithic, Mesolithic, Chalcolithic age differ in terms of themes, colour use in it. तो उसको डिस्क्राइब करना है, जो बोल्ड लेटर्स में है, रेड में, ठीक है, उनको लिख देना। और अगर इनको ऐसे लिख पाओ ना आप, पैलोलिथिक, मीजोलिथिक, चारकोलिथिक, तो जो जो डिफरेंस आप लिख पा रहे हो वो लिख देना, बाकी पैरा में दिखा देना, ठीक है। आगे चलते हैं। डिस्टिंग्विश बिटवीन मुराल और मिनिएचर, ये तो एक्सटेंसिव है, बहुत है, इसमें बहुत कुछ है लिखने को, ठीक है। आगे चलते हैं। Ajanta Ellora cave painting are similar, ठीक है, जो जो इनकी सिमिलैरिटी है उनको लिखना है और क्रिटिकली एग्जामिन करना है इनको, स्टेटमेंट को, ठीक है। क्या इनमें कमी थी, क्या दूसरे में कमी थी, क्या दूसरे में था, ऐसे कुछ करके, ठीक है। Discuss the contribution of Mughals in the development of Rajasthani style of painting. Mughal का क्या रोल था राजस्थानी पेंटिंग को डेवलप करने में, ठीक है, तो ये पूछा है। Ragamala painting are unique to Indian, ठीक है, to India. Ragamala paintings are unique to India, इसको इलूसिडेट करो, इसको डिस्क्राइब करो, एक्सप्लेन करो इसको कि ऐसा क्यों है, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो, शॉर्ट एंड स्वीट। अब मिलते हैं आपसे चैप्टर 3 पे।